ओके, तो आज हम कुछ क्वेश्चंस करेंगे, उस क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे। उस क्वेश्चंस के अंदर मैं आप लोगों को पॉलिटी के बारे में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बताऊंगा, कुछ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोगों ने सेलेक्ट करें तो वो क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो जैसा पहला क्वेश्चन आपको दिख रहा है स्क्रीन पर, Konkani, Manipuri and Nepali were added in 1992 by which amendment in constitution of India. Amendment का मतलब, पहले तो आपको अमेंडमेंट का मतलब पता होना चाहिए, ठीक है ना। पहले तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है। देखो, हमारा जो संविधान था 1950 में, 1950 में बनकर तैयार हो गया था। अब 1950 में बनकर जो तैयार हो गया था 26 ऑफ जनवरी को हमारा 1950 से हमारा पूरा संविधान जो है वो लागू हो गया था, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा लागू होना शुरू हो गया था 1950 से। अब 1950 से हमारा संविधान तो बनकर तैयार हो गया है, अब लेकिन उसको चलाना है, उसको आगे जाके उसमें कोई नई नई चीज़ें ऐड करनी है, तो वो एक प्रॉब्लम का इशू था कि उसको कैसे करेंगे। तो अगर मान लो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई भी नई चीज़ ऐड करनी पड़ती है तो उसको कहते हैं हम अमेंडमेंट, तो उसको कहते हैं अमेंडमेंट। वो हमारा है अमेंडमेंट कि अगर हमें संविधान में कोई भी नई चीज़ हमें ऐड करनी है तो वो कहलाता है हमारा अमेंडमेंट, ठीक है ना। तो उस अमेंडमेंट के लिए हमारा जो भी अमेंडमेंट हो रहा है हम उसके लिए हम यूज करते हैं आर्टिकल 368, आर्टिकल 368, आर्टिकल 368 बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यानी कि अगर पूछा जाता है एग्जाम में कि कौन से अमेंड, कौन से आर्टिकल के थ्रू हम संविधान में अमेंडमेंट करते हैं, तो वो आर्टिकल है हमारा आर्टिकल 368। नाउ अब जब पहली बार संविधान में चेंज करा गया होगा तो उसको कहेंगे first amendment, first constitution amendment act, ठीक है ना, फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1950, ठीक है ना, पहली बार जब अमेंडमेंट किया गया होगा। और अगर मान लो अब वो अमेंडमेंट आगे जाके बढ़ते चले गए होंगे, कई बार हमने इसका संविधान के अंदर बदलाव किया है, पहली बार बदलाव किया तो सिर्फ 1950 आ गया, अगले साल अगर हमने फिर बदलाव किया तो हमारा सेकंड अमेंडमेंट आ गया। तो ऐसे करते करते हमारा क्वेश्चन ये कह रहा है कि कब हमने, यानी कि 1992 में वो कौन सा अमेंडमेंट था जिसमें हमने संविधान के अंदर तीन नई लैंग्वेज जोड़ी, कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली। ये तीन लैंग्वेज हमने कब ऐड करी है और कौन से संविधान के थ्रू ऐड करी, तो वो हमें बताना है। तो इसका जो आंसर है वो है हमारा seventy first, seventy first amendment act. तो सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट एक्ट था जो 1992 का था, उसके थ्रू हमने क्या करा, हमने इन तीन लैंग्वेज को अपनी कोंकणी, मणिपुरी और नेपाली, इन तीनों को हमने एडअप करा, ठीक है ना। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि हमने जो अपनी ये लैंग्वेज ऐड करी है कौन से संविधान के अमेंडमेंट के थ्रू करी है। अच्छा, अमेंडमेंट को ना संशोधन कहते हैं, अगर हिंदी वाले स्टूडेंटों को समझना है तो अमेंडमेंट का मतलब क्या है, संशोधन। तो हमने संविधान का इकहत्तरवीं बार संशोधन किया था, यानी कि इकहत्तरवीं बार चेंज कर दिया था उसको। यानी कि कुछ चेंज करने का मतलब ये है कि हमने पूरी बुक नई नहीं बनाई है, उसके अंदर कुछ नई चीज़ क्या बोलते हैं हमने उसके अंदर एडअप करी है। तो हमारा सेवेंटी फर्स्ट अमेंडमेंट था, इकहत्तरवीं बार हमने अमेंडमेंट करा था, तो हमने क्या बोलते हैं उसके अंदर ये तीन जो लैंग्वेज है अपनी ऐड करी थी। ओके, तो ये हमारा क्वेश्चन है। Now come to the next, next question. Next question से पहले हम इसको इरेज कर लेते हैं थोड़ा।
फिर मैं आपको नेक्स्ट क्वेश्चन समझाता हूँ। तो रीड आउट करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है आपका which of the following word was added. संविधान में जब बयालीसवीं बार संशोधन हुआ, देखो जहाँ भी अमेंडमेंट आएगा ना तो आपको अब समझ जाना है कि अमेंडमेंट का मतलब है चेंज। संविधान में जब बयालीसवीं बार चेंज आया, ठीक है, हमने बयालीसवीं बार चेंज करा 1976 के अंदर, तो हमने कौन कौन से नए वर्ड जोड़े हैं उसमें, ठीक है ना। तो जब बयालीसवीं बार, बेसिकली आप लोगों को याद होगा कि 1975 में इमरजेंसी लगी थी, है ना। 1975 में जब इंटरनल इमरजेंसी लगी थी इंटरनल रीजन्स की वजह से, क्योंकि उस टाइम पे किसकी गवर्नमेंट थी, इंदिरा गांधी गवर्नमेंट थी। इंदिरा गांधी गवर्नमेंट चाहती थी कि हम आगे कंटिन्यू करें, ठीक है ना, इस चीज़ को आगे बढ़ाते रहें, यानी कि हमारी गवर्नमेंट ही रहे। पर उनको ये फियर था कि कहीं हमारी गवर्नमेंट हट ना जाए, ठीक है ना, लोग हमें वोट देंगे या नहीं देंगे, कि फ्यूचर में क्या होगा। तो उन्होंने क्या करा, उन्होंने बाहर, उन्होंने क्या करा, इंटरनल इमरजेंसी लगवा दी 1975 में। इंटरनल इमरजेंसी लगवाने के बाद उन्होंने संविधान के अंदर ही बहुत सारे बदलाव करे। उन्होंने संविधान में बयालीसवीं बार संशोधन किया, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट किया, और जो बयालीसवीं बार संशोधन किया था वो किया था 1976 में। आपका क्वेश्चन के अंदर ही एक ईयर आ रहा है, ईयर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन के अंदर भी एक और क्वेश्चन बन रहा है कि बयालीसवीं बयालीसवां संशोधन कब हुआ था, मीन्स फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हमारा कब आया था, तो 1976 के अंदर आया था। तो इस, इस, इस अमेंडमेंट को ना हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। इसके थ्रू उन्होंने इतनी सारी चीज़ें डाल दी थी, इतनी सारी चीज़ें संविधान के अंदर एडअप कर दी थी कि हम इसको लघु संविधान भी कहते हैं, हम इसको मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं कि हमारा लघु संविधान भी है ये वाला अमेंडमेंट, ठीक है ना। तो ये अमेंडमेंट है जो हमारा, इसको हम लघु संविधान भी कहते हैं। इसके अंदर तीन नए वर्ड जोड़े गए थे। वो तीन वर्ड क्या हैं गाइज, मैं आप लोगों को बता देता हूँ। वो तीन वर्ड्स हैं आपके, सोशलिस्ट, एक है सोशलिस्ट, एक है सेक्युलर और एक है आपका इंटीग्रिटी, इंटीग्रिटी। तो ये तीन नए वर्ड थे, है ना। सोशलिस्ट, सेक्युलर, सेक्युलर माने होता है धर्मनिरपेक्ष, सोशलिस्ट माने होता है समाजवादी, इंटीग्रिटी माने अखंडता। तो ये नए हमने तीन शब्द जोड़े थे 1976 के अंदर, ठीक है ना। तो 1976 के अंदर हमने तीन नए वर्ड जोड़े थे, हमारा बयालीसवां संशोधन था। तो अब इसने पूछा है सोशलिस्ट जोड़ा है, हाँ सोशलिस्ट सही है जोड़ा है, इक्वलिटी नहीं जोड़ा, गलत हो गया, फिर हमारा फ्रेटर्निटी भी नहीं जोड़ा और लिबर्टी भी नहीं जोड़ा। तो हमारा ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है, क्योंकि मैंने आपको जैसा बताया अभी कि तीन नए वर्ड जोड़े थे, उन वर्ड्स के नाम है सोशलिस्ट, सेक्युलर और इंटीग्रिटी। तो हमारा ऑप्शन ए इसमें करेक्ट आंसर है। तो I hope this question is clear to all of you, ठीक है ना। तो लेट्स प्रोसीड, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग जो है वो देखेंगे। उससे पहले मैं इसको ज़रा इरेज कर देता हूँ, जब तक आप नेक्स्ट क्वेश्चन रीड आउट करेंगे।
हम्म तो हमारा सोशलिस्ट सेकुलर ये इम्पोर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। जो तीन नए वर्ड्स हमने जोड़े हैं उसका आपको ध्यान रखना है। अब, अब क्या अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम। Which one of the following act exercise the most profound influence on the Indian Constitution? हमारा जो संविधान है भारत का, वो आप लोगों को पता है, बिल्कुल कॉमन सी बात है कि हमारा जो संविधान है वो केवल हमारा नहीं है, हमने बहुत सारी कंट्रियों से बहुत सारी चीज़ बोरो करी है, ठीक है ना। उसके साथ साथ जब हमारे ऊपर अंग्रेज़ों का रूल था, जब हम गुलाम थे, तो उस टाइम पे हमारे ऊपर बहुत सारे अंग्रेज़ों ने रूल के थ्रू रूल करा था, यानी कि बहुत सारे एक्ट ऐसे बनाए थे जिसके थ्रू रूल करते हैं। देखो किसी भी कंट्री पे अगर रूल करना है तो एक्ट के थ्रू करना पड़ेगा, रूल्स के थ्रू करना पड़ेगा, है ना। तो उस टाइम पे एक एक्ट चलता था जिसका नाम है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट। उस टाइम पे एक्ट चलता था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। ये जो एक्ट था ना, ये एक बहुत बड़ा एक्ट था। इस एक्ट में बहुत सारी ऐसी चीज़ें लिखी हुई थी जो आज़ादी होने के बाद भी, यानी कि 47 के बाद भी हमको लगा कि उस एक्ट के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम प्रेजेंट में भी ले सकते हैं, अपने संविधान में ऐड कर सकते हैं। इसीलिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से हमने बहुत सारी चीज़ें हमने यूज करी, बहुत सारी चीज़ें ली हमने, ठीक है ना। और लोग भी इस एक्ट के यूज टू हो गए थे, लोगों को भी इस एक्ट की आदत थी, तो इससे लगा कि हम अगर इस एक्ट को चेंज करेंगे तो एडमिनिस्ट्रेशन, प्रशासन संभालना बहुत मुश्किल भरा हो जाएगा, और हमने इस एक्ट को लिया। इसीलिए इसका आंसर बन जाएगा ऑप्शन ए कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 was that act which the most profound influence, सबसे ज़्यादा जिसका प्रभाव था हमारे भारतीय संविधान पर वो यही एक्ट है। बाकी इसके अलावा भी हमने कई कंट्रियों से अलग अलग चीज़ें ली हैं, वो अब, अब जब नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे या कुछ क्वेश्चन होंगे तो आएगा, तो उसमें मैं आपको डिस्कस करूँगा। ओके, आगे बढ़ते हैं, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Who described the directive principle of state policy as the novel feature of the Indian constitution? ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के भारत का जो संविधान है उसके नोवल फीचर्स उन्होंने कहा था, यानी कि देखो हमारे संविधान के अंदर दो मेन चीज़ें हैं ना, एक चीज़ है फंडामेंटल राइट, एक है आपकी मौलिक अधिकार फंडामेंटल राइट है ना, और दूसरा है डीपीएसपी। मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार आपको पता ही है कि आपके जो मौलिक अधिकार हैं, जो फंडामेंटल राइट हैं आपके, वो किसके लिए हैं, वो हम लोगों के लिए हैं। और डीपीएसपी वाले जो आपके अधिकार हैं, डीपीएसपी वाले अधिकार हैं वो गवर्नमेंट के लिए हैं। गवर्नमेंट को हमारे पर रूल करना है तो गवर्नमेंट भी बहुत सारी हमारे लिए स्कीम वगैरह बनाएगी, बहुत सारी चीज़ें करेगी। तो गवर्नमेंट किन किन चीज़ों पर हमारे लिए लॉ बना सकती है, वो सारे जो टॉपिक्स हैं, वो सारे जो मुद्दे हैं, उनको कहते हैं हम डीपीएसपी। ठीक है, उन सारे टॉपिक्स को, उन सारे मुद्दों को हम कहते हैं डीपीएसपी। और रही बात फंडामेंटल राइट की, फंडामेंटल राइट वो अधिकार जो हमें मिले हुए हैं, जो हमारे बेसिक अधिकार हैं, जिनके बिना हम कुछ भी नहीं कर सकते हैं ना, जिनके बिना हम लाइफ में आगे नहीं बढ़ सकते, तो वो जो हमारे अधिकार हैं वो है फंडामेंटल राइट। अब आते हैं, ये हो गया बेसिक इन्फॉर्मेशन। अब क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि वो कौन सी पर्सनैलिटी है, वो कौन से पर्सन है जिन्होंने कहा था कि डीपीएसपी यानी कि जो गवर्नमेंट के अधिकार हैं वो नोवल फीचर है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के, यानी कि वो भारतीय संविधान के बहुत इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। तो ये बात कही थी हमारे बी आर अंबेडकर साहब ने। और बी आर अंबेडकर साहब यानी कि ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर है। और बी आर अंबेडकर साहब के बारे में आप ये भी जानते हो कि B R Ambedkar is the father of Indian constitution, हमारे संविधान के जनक भी उनको ही कहा जाता है, क्योंकि वो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे। ये भी याद रखना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आ जाता है कई बार कि ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन, ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे वो अंबेडकर साहब ही थे, ठीक है। उनको क्या बोलते हैं, सारे कॉन्स्टिट्यूशन का ड्राफ्ट की जो जिम्मेदारी है उनके ऊपर सौंपी गई थी और उन्होंने उसको अच्छी तरह निभाया भी, ड्राफ्ट करा कॉन्स्टिट्यूशन का अच्छी तरीके से, और हमारे को एक बहुत अच्छा संविधान हुआ वो देके गए हैं। तो ये क्वेश्चन है, इसका आंसर बी आर अंबेडकर, उन्होंने कहा था D P S P novel feature का। तो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोग देखेंगे, question number five, who discharge who discharge the duties of governor if it falls vacant due to death और रिजाइनेशन। अगर मान लो, हाँ, देखो एक इसमें इंपॉर्टेंट टर्म आई है गवर्नर। गवर्नर आपको पता ही है, देखो गवर्नर आरबीआई का भी होता है, आपने सुना होगा आरबीआई गवर्नर, और गवर्नर स्टेट के भी होते हैं, राज्य के। यहाँ पे पॉलिटी सेक्शन है तो इसलिए क्या बोलते हैं, स्टेट के गवर्नर की बात करी गई है, और आरबीआई का गवर्नर होता तो आरबीआई लिख भी दिया जाता आगे, है ना। तो अब वो हमसे कह रहा है कि जो हमारा गवर्नर है, कोई भी राज्य का जो गवर्नर है, अगर मान लो उनकी डेथ हो जाती है या वो रिजाइनेशन कर देते हैं तो उनका जो काम कौन करेगा। अच्छा, गवर्नर आपको पता ही है, जैसे सेंटर के अंदर प्रेसिडेंट होता है, ठीक है, राष्ट्रपति होता है, अगर प्रधानमंत्री रहे ना रहे तो राष्ट्रपति उसका कार्य करता है, देखता है पूरे देश को, है ना, राष्ट्रपति अपने हिसाब से देश को संभालता है। सिमिलरली जब अगर मान लो कि ऐसे ही क्या बोलते हैं, हमारा स्टेट के अंदर एक गवर्नर होता है, गवर्नर क्या करता है, वो भी पूरे राज्य को देखता है, वो देखता है कि राज्य के अंदर सारा काम सही से हो रहा है या नहीं हो रहा, तो वो जिम्मेदारी होती है हमारे स्टेट के गवर्नर की, ठीक है। अब ये क्वेश्चन का बेसिक हो गया, अब रूल आ गया कि अगर स्टेट का गवर्नर मर जाए, ठीक है, या वो रिजाइनेशन दे दें या उनकी डेथ हो जाए, तो उसका कार्यभार कौन संभालेगा। तो उसका कार्यभार संभालता है chief justice of high court, यानी कि जिस राज्य के अंदर वो गवर्नर वर्क कर रहे हैं उस राज्य का हाई कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होगा, सुप्रीम जस्टिस होगा, वो क्या करेगा, वो आके गवर्नर बन जाएगा, ठीक है ना, वो उस पोजीशन को संभालेगा और सारे काम को करेगा। ऐसे ही वहीं पे अगर प्रेसिडेंट की अगर डेथ हो जाती तो प्रेसिडेंट के केस में हमारे पास वाइस प्रेसिडेंट होता है जो उनकी जगह संभालता है, और अगर वाइस प्रेसिडेंट भी नहीं संभाल पाता तब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आते हैं, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस आते हैं फिर, है ना। तो वहाँ भी यही साइकिल है, क्योंकि वहाँ, वहाँ भी क्या बोलते हैं, वो कोर्ट के जस्टिस आ रहे हैं। अब लेकिन यहाँ पे हमारे पास वाइस गवर्नर तो है नहीं, गवर्नर एक ही है, तो हम वाइस गवर्नर तो कह नहीं सकते, तो सीधा chief justice of high court आ जाते हैं, ठीक है। हाई कोर्ट राज्य के लिए होता है, गवर्नर भी राज्य का ही है, तो ये हमारा सिस्टम है। चलो प्रोसीड करते हैं, उससे पहले मैं इरेज कर देता हूँ आप लोगों के लिए। Let's सीधा क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं एक बार। The National Commission for S C and S T has to submit annual report. देखो एस सी और एस टी के भले के लिए है ना, उनके लिए हमने एक कमीशन बना रखा है, National Commission for Schedule Caste N C S C and National Commission for Schedule Tribe. ये जो दो कमीशन हैं ये हमारे एस सी और एस टी की भलाई के लिए बनाए गए हैं। National Commission for Schedule Caste का काम ये है कि क्या बोलते हैं, शेड्यूल कास्ट के लिए लॉ बनाना, शेड्यूल कास्ट की हेल्प करवाना, उनको आगे बढ़ाना, उनके लिए जो भी रूल्स वगैरह हैं पार्लियामेंट तक पहुंचाना और उनके जितने मैटर हैं उनमें हेल्प करना लोगों की। वहीं पे एन सी एस टी ये शेड्यूल ट्राइब के लिए भी वही काम करता है जो हमारा शेड्यूल कास्ट वाला काम करता है, ठीक है ना। अब ये कह रहा है कि ये ये जो काम करते हैं ना, इन्होंने पूरे साल में क्या काम किया है इसकी एक रिपोर्ट बनाते हैं और वो रिपोर्ट ये सबमिट करते हैं प्रेसिडेंट को। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है कि National Commission for Schedule Caste and Schedule Tribe है to submit an annual report. Annual report भी लिख लेना बच्चों इसके आगे, इसमें रिपोर्ट नहीं लिखा हुआ है। Annual report to the president, तो प्रेसिडेंट को ये अपना एनुअल रिपोर्ट वो देते हैं। Now let's proceed to another question. Under which article the Supreme Court has been given the power to review any judgment, pronounce or order made it previously? देखो सुप्रीम कोर्ट क्वेश्चन ये कह रहा है, सुप्रीम कोर्ट जो है अपनी जो जजमेंट है, जो उसने फैसला दिया है, उसको बदल भी सकता है भविष्य में, ठीक है। तो अगर वो बदलना चाहता है अपने फैसले को तो वो किस आर्टिकल के थ्रू बदलेगा, ठीक है ना। तो समझ लेते हैं इसको। पहला देखो, कोई भी सुप्रीम कोर्ट का वकील हो या हाई कोर्ट का वकील हो, देखो सभी इंसान समय के साथ साथ क्या बोलते हैं, चीज़ें बदलती हैं, लॉ बदलते हैं। तो हम समय के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, वो अपनी वर्डिक्ट को बदल सकते हैं। उस बात को कहते हैं हम जुडिशरी में जुडिशियल रिव्यू। अपनी बात का रिव्यू करना उसे कहते हैं जुडिशियल रिव्यू करना, ठीक है ना। अब ये कौन से आर्टिकल के थ्रू करता है सुप्रीम कोर्ट, अपनी बात को बदल के नया फैसला देता है। जैसे सपोज करो कि 2010 में उसने कुछ फैसला दिया किसी चीज़ को लेकर, फिर 2022 में उसने नए टाइम को देखते हुए नई चीज़ को लेकर नया फैसला लिया, ठीक है ना। तो उसको कहते हैं जुडिशियल रिव्यू। अपने फैसले को बदलने का अधिकार सुप्रीम कोर्ट अपने पास रखता है, ये रखता है आर्टिकल 137 के थ्रू। तो हमारा आंसर है सी इसका। ओके, क्वेश्चन नंबर एट हमारा कह रहा है कि which of the following can not be removed by impeachment passed by a majority in parliament. Impeachment आपको पता ही है, किसी को उसकी पोस्ट से हटा देना वो आपका इम्पीचमेंट होता है, ठीक है ना। तो इम्पीचमेंट हमारा हम राष्ट्रपति के लिए कर सकते हैं, प्रेसिडेंट के लिए कर सकते हैं, ठीक है ना, गवर्नर के लिए कर सकते हो। हमारा इम्पीचमेंट किसके लिए है, है ना, कैन नॉट बी रिमूव, किसको नहीं हटाया जा सकता। तो इनमें से हमारा राष्ट्रपति के लिए हो सकता है, गवर्नर के लिए नहीं होता। तो हमारा चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को हटा सकते हैं, कैग को हटा सकते हैं, ठीक है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, इन तीनों को हटा सकते हैं हम लोग। तो हमारा आंसर पूछा है किसको नहीं हटा सकते, तो स्टेट गवर्नर, स्टेट गवर्नर को हम नहीं हटा सकते। तो हमारा करेक्ट आंसर आ जाएगा ए।
स्टेट गवर्नर को हम इम्पीचमेंट के थ्रू नहीं हटा सकते, ठीक है, बाकी को हटा सकते हैं। इम्पीचमेंट में क्या होता है कि पार्लियामेंट में एक ना रिजोल्यूशन पास करा जाता है और उस रिजोल्यूशन के थ्रू जिस पर्सन को हटाना है वो रिजोल्यूशन दोनों सदनों से, यानी कि राज्यसभा और लोकसभा दोनों से पास होता है। फिर उस पर राष्ट्रपति अपनी मोहर लगाता है, साइन करता है, तो उसके बाद वो बंदा हट जाता है। तो अगर चीफ जस्टिस को हटाना है सुप्रीम कोर्ट के तो हटा सकते हैं, कैग को भी हटा सकते हैं और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी हटा सकते हैं, बट हम स्टेट गवर्नर को नहीं हटा सकते, उसके लिए ये प्रावधान नहीं है। तो हमारा एट्थ का आंसर हो जाएगा answer A. Okay, now let's see the question number nine. अब क्वेश्चन नंबर नाइन को देखते हैं। Under which article has the state been directed to secure for the citizens a uniform civil code throughout the territory of India? Now, what is uniform civil code? Uniform civil code मैं आपको क्लास में भी एक बार करवा चुका हूँ, डीपीएसपी के अंदर आता है ये। यूनिफॉर्म सिविल कोड एक समान सिविल संहिता, जिसको हिंदी में कहते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड को एक समान सिविल संहिता। ये इसमें क्या होता है, इसमें ये जो जनरल जो लाइफ के रूल्स हैं ना उनको एक समान लाया जाए, यानी कि सभी के लिए एक ही जैसे रूल बनाए जाएँ, उसको कहते हैं यूनिफॉर्म सिविल कोड। ये हमारी बात करता है आर्टिकल 44। आर्टिकल 44 डीपीएसपी का कहता है कि डीपीएसपी का है ये आर्टिकल 44, ये कहता है कि एक समान सिविल संहिता आनी चाहिए, सबके लिए जनरल लॉ होने चाहिए, सिटीजन्स के लिए एक ही जैसे लॉ होने चाहिए। तो एक ही जैसे लॉ लाने की जो बात करता है आम जिंदगी के अंदर, वो होता है यूनिफॉर्म सिविल कोड, और ये बात करता है हमारा आर्टिकल 44। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन था। Now let's see the question number ten. अब क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है कि which committee recommended for the inclusion of the fundamental duties into the constitution, यानी कि हमारे संविधान में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ने के लिए कौन सी कमेटी बनाई गई थी। तो देखो इसमें क्या बोलते हैं, मैंने बताया था पहले भी कि 1975 में इंटरनल इमरजेंसी की वजह से क्या बोलते हैं इंदिरा गांधी को बहुत दिक्कत आ रही थी लोगों को संभालने के लिए, ठीक है ना। तो उस टाइम पे क्या करा गया कि सरदार स्वर्ण सिंह, जो ये ऑप्शन डी में है आपके, सरदार स्वर्ण सिंह उनके साथ थे, तो उन्होंने कहा कि एक कमेटी बनाते हैं, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटी की, ताकि लोगों को उनके कर्तव्य ध्यान दिलाए जाएं, ताकि लोग ज़्यादा हाई हल्ला ना करें और शांति से रहें और काम करें। तो फंडामेंटल ड्यूटी के लिए जो कमेटी बनाई गई थी उस पर्सन का नाम था सरदार स्वर्ण सिंह। सरदार स्वर्ण सिंह ने क्या करा, फंडामेंटल ड्यूटी के लिए कमेटी बनाई, ठीक है, सरदार स्वर्ण सिंह कमेटी। उसमें लिखा गया कि लोगों को क्या क्या कर्तव्य करना चाहिए। भाई लोग फंडामेंटल राइट तो मांगते ही है ना, तो फंडामेंटल राइट मांगते हैं तो साथ साथ फंडामेंटल ड्यूटी भी पूरी करें। तो उन ड्यूटी के लिए एक लिस्ट बनाई गई और उस लिस्ट में दस ड्यूटी रखी गई, ठीक है ना। ग्यारहवीं ड्यूटी तो अब है इस टाइम आई है, ठीक है ना, लेकिन पहले दस ड्यूटी थी जब हमारा बना था ये। तो सरदार स्वर्ण सिंह हमारे कमेटी इसका नाम है, तो आंसर है। तो ये था आपका टेंथ क्वेश्चन की सीरीज, जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, ये आप लोग करते रहें, ठीक है, इनकी प्रैक्टिस करें बार बार, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इनका अगर क्वेश्चंस का पीडीएफ आपको चाहिए तो Pioneer Academy के साइट पे जाके आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ से आप ले सकते हैं, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग इसकी प्रैक्टिस करें बार बार। और मैं आगे क्लास कंटिन्यू करता रहूँगा, ऐसी ऑनलाइन आपको क्वेश्चन सीरीज बनाता रहूँगा आपके लिए, और हम लोग इस चीज़ को आगे बढ़ाते रहेंगे और होप सो कि आप लोग इसकी प्रैक्टिस करते रहेंगे। Thank you for your cooperation.
Bye bye.